Hello guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम ये beautiful top बनाना सीखेंगे। तो बहुत आसान तरीके से मैंने ये बनाना सिखाया है, इसीलिए video को प्लीज़ एंड तक देखिएगा। तो मैंने ये पेपर लिया है, पहले हम इस पे पेपर पैटर्न काटेंगे, उसके बाद हम मेन फैब्रिक पे कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे लेंथ लेनी है, तो 24 इंचज़ यानी कि 24 इंच मुझे तैयार चाहिए। तो मैं 2 इंच एक्स्ट्रा रख के इसमें 26 इंचज़ पे मार्किंग कर रही हूँ और दोनों को मिलाते हुए अब मैं यहाँ पे सीधी लाइन लगा लूँगी। तो यहाँ पे मैंने लाइन लगा दी और ये बंद वाली साइड यहाँ से हमें बाहर की तरफ साढ़े सात इंच अपना तीरा लेना है, यानी कि शोल्डर। और जितना मैंने तीरा लिया उतना ही मैं आर्म होल लूँगी। और आप चाहें तो साढ़े सात बाय साढ़े सात का यहाँ पे एक बॉक्स बना लीजिए। तो यहाँ से मैं सीधे लाइन लगा लूँगी और यहाँ पे मैं बॉक्स नहीं बना रही, इसी निशान को आगे की तरफ मैं लेती जाऊँगी। तो ये देखिए, ये मैंने आगे तक मार्किंग कर दी और इसी निशान के ऊपर अब हमें अपनी बस्ट का निशान लगाना है। तो 40 इंचेस रखना है मुझे तैयार, तो मैं उसका चौथा भाग यानी कि 10 पे मार्किंग कर रही हूँ और डेढ़ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। और बिल्कुल जितना यहाँ से यहाँ तक है उतना ही मार्किंग मैं यहाँ पे कर रही हूँ। और अब दोनों को मैं इस तरह से मिला दूँगी। आप सेंटर में भी एक बराबर मार्किंग कर लीजिए और उस निशान से मिलाते हुए सीधी लाइन लगा लीजिए। अब यहाँ से मुझे आर्म होल की गोलाई देनी है, तो जितना यहाँ से यहाँ तक है, जितनी भी हमारी चेस्ट थी, यहाँ से हमारा आर्म होल के मार्किंग तक जितना भी है मैं उसका हाफ करूँगी। और जितना हाफ आएगा मैं कोने से यहाँ पे लेके मार्किंग कर लूँगी एक, और उससे मिलाते हुए हम यहाँ पे गोलाई देंगे। तो मुझे यहाँ से सीधा लग रहा है तो मैं यहाँ पे आके इस तरह से यहाँ पे गोलाई दे दूँगी और इसे मैं थोड़ा डार्क कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसे डार्क कर दिया है। अब हम अपने गले के लिए मार्किंग कर लेंगे। तो अगले गले की लंबाई मैं साढ़े तीन इंच ले रही हूँ और यहाँ पे भी साढ़े तीन इंच का मार्क, और चौड़ाई मैं यहाँ पे तीन इंच की लगा रही हूँ। और यहाँ पे तीन और साढ़े तीन का मैं एक बॉक्स बना लूँगी। गले पे हमें कॉलर लगाना है, इसीलिए मैं चौड़ाई ज़्यादा नहीं ले रही। कोने से एक इंच लेके इससे मिलाते हुए अब मैं यहाँ पे गोलाई दे दूँगी। तो गोलाई लगाने के आपने यहाँ पे दो तरीके देखे, एक हमने आर्म होल पे लगाई जितना भी था उसका हाफ करके, और एक हमने गले पे लगाई कोने से एक इंच लेके। तो दोनों तरीके यहाँ पे बेस्ट हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारी ड्रेस जो है वो दो पार्ट्स में है, तो हमें अपना अपर पार्ट अलग करना है। तो उसके लिए मैं लेंथ यहाँ पे साढ़े सात ले रही हूँ, क्योंकि मुझे सात इंच तैयार चाहिए। तो मैं हाफ़ इंच ऊपर फोल्ड करने में जाएगा, इसीलिए मैं हाफ़ इंच एक्स्ट्रा लेके इसे सात इंच पे मार्क कर रही हूँ। अब यहाँ से यहाँ तक जितना भी है हमारा आर्म होल से, इसका मैंने हाफ़ किया और यहाँ पे मार्किंग कर ली।
अब आर्म होल से ऊपर की तरफ़ मैंने दो इंच पे मार्क किया और अब इस निशान को मुझे इस निशान से इस तरह से गोलाई में लेते हुए मिला देना है। ध्यान रहे कि ये वाला मार्क जो है ये आप गोलाई में लगाएँगे। तो मैं इसे यहाँ पे डार्क कर लूँगी। तो यहाँ पे मेरी गोलाई लग चुकी है। अब यहाँ इसी पैटर्न पे मैं अपने पिछले गले का भी मार्क कर लूँगी। तो पिछला गला मैं एक इंच की गहराई लूँगी और एक इंच पे इस तरह से लाइन लगा के मैं यहाँ पे भी हल्की गोलाई दे दूँगी। और अब यहीं पे मैं अपने अगले मुड्ढे की गोलाई दे दूँगी। तो यहाँ पे सॉरी गाइज़ मुझसे यहाँ पे वीडियो स्किप हो गई, लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि मैंने किस तरह से गोलाई दी है। यहाँ से देखिए, यहाँ से यहाँ तक जितना भी है मैंने इसका हाफ़ किया और हाफ़ से अंदर की तरफ़ मैंने आधा इंच लिया और उससे मिलाते हुए मैंने फिर ऊपर की तरफ़ ले गई और गोलाई दे दी। अब मैं यहाँ पे अपना फिटिंग वाला मार्क कट कर लूँगी और जो मेरा अपर पार्ट है वो भी मैं यहाँ पे कट कर लूँगी। तो ये देखिए, मैंने इसे कट कर दिया है। अब ये जो मेरा अगले मुड्ढे का निशान है और अगले गले का निशान है, ये हम बाद में कट करेंगे। पहले हम अपना बैक पार्ट कट कर लेंगे और उसके बाद ये मार्क कट करेंगे और उसके बाद हम अपना फ्रंट पार्ट कट करेंगे। तो ये देखिए, पहले मैं इसका अपर पार्ट कट कर लूँगी। ये मैं नॉर्मली इसके ऊपर इस तरह से बिछा दूँगी। हमारा मार्क जो है वो दूसरी तरफ़ था। बैक पार्ट हमारा जॉइंट में रहेगा, इसलिए मैंने जॉइंट वाले कपड़े की तरफ़ इसे रखा है। और इसके ऊपर अच्छी तरह से मैं इसे सेट करके बिल्कुल इसके बराबर एक पीस कट कर लूँगी। तो ये देखिए, मैंने इसके बराबर कट कर दिया है और हमारा गला जो है वो इस तरह से सेंटर में आ चुका है। ये हमारा बैक पार्ट है तो मैं इस पर बी लिख दूँगी और इसे साइड कर देंगे। अब इसके फ्रंट पार्ट के लिए हमें फ्रंट नेक और इसका आर्म होल कट करना है। तो ये जो हमने फ्रंट नेक की कटिंग की, सॉरी मार्किंग की थी, इसे हम यहाँ पे कट कर लेंगे। और बिल्कुल इसी तरह से अपना फ्रंट आर्म होल है जो हमने मार्किंग लगाई थी, इसकी भी हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए मार्किंग मैंने कट कर ली है। अब इसके बराबर हमें दो पीस यहाँ पे चाहिए, क्योंकि जो हमारा फ्रंट पार्ट है वो हम टू पीसेस में रखेंगे, जो कि बीच से जॉइंट रहेगा। इस तरह से इसे बिछा लूँगी और यहाँ से देखिए लगभग आधा इंच मैंने बाहर की तरफ़ रखा है, क्योंकि जो हम पट्टी लगाएँगे उसमें जॉइंट करने के लिए हमें कपड़ा चाहिए। तो ये देखिए बराबर मैंने इसे कट कर लिया है और इस तरह से हमारे टू पीसेस आए हैं। ये हमारा फ्रंट पार्ट है। तो अब मैं इसे साइड कर दूँगी और अपना लोअर पार्ट कट करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये डबल फोल्ड में कपड़ा बिछा लिया है और ये अपना जो अपना लोअर पार्ट हमने मार्किंग लगाई थी वो हम बिछा लेंगे। दो दो इंच की गैपिंग मैंने यहाँ से दी है। ये देखिए दो इंच के गैप पे हम इसे इस अच्छी तरह से बिछा लेंगे और इस तरह से जब हम कटिंग करेंगे तो बिल्कुल सीधा हम यहाँ पे रखते हुए कट कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे इस तरह से कट कर लिया है।
ये हमारा बैक पार्ट है, इसे साइड कर लेंगे। और अब फ्रंट पार्ट के लिए ये जो हमारा फ्रंट आर्म होल का मार्क है, इसे हम कट कर लेंगे। अब इसे कट करने के बाद हम बिल्कुल इसके बराबर अपना फ्रंट फ्रंट पार्ट जो है वो कट कर लेंगे। तो ये मैंने डबल कपड़ा बिछाया है और यहाँ पे हमने बैक पार्ट पे दो दो इंच छोड़ा था। यहाँ पे हम पाँच पाँच इंच छोड़ के फिर इसे बिछाएँगे और फिर बिल्कुल इसी तरह से काट लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल इसके बराबर आ गया और पाँच इंच एक्स्ट्रा रख के मैंने इसे कट कर लिया है। अब हम इसकी stitching पे आते हैं। तो इसके लिए मैंने अपने अपर पार्ट का फ्रंट पीस लिया है और इसके दो पीस थे तो मैं एक पीस यहाँ पे ले रही हूँ। और इस पर एक इंच चौड़ी पट्टी सीधे से सीधा मिलाते हुए बिल्कुल सीधी सिलाई यहाँ पे लगेगी और यहाँ पे मैं सीधी सिलाई लगा लूँगी। अब इस पट्टी को खोल के फिर ऊपर से एक सेटिंग सिलाई लगाएँगे। बाहर की तरफ़ सिलाई लगाएँगे, जो हमारा छोटा वाला पीस हमने पट्टी जोड़ी उसके ऊपर हम सिलाई लगाएँगे और जो नीचे का कपड़ा है वो हमारा सिलाई के अंदर आना चाहिए, इसलिए हमने वो बाहर की तरफ़ रखा है। अब इस तरह से फोल्ड करते हुए हम इसे तुरपाई कर लेंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पे सिलाई भी लगा सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पे तुरपाई करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। बिल्कुल इसी की तरह आपको दूसरा पार्ट भी तैयार कर लेना है। अब उसके बाद मैंने यहाँ पे अपना बैक पार्ट लिया है और ये वाला पीस देखिए, एक पट्टी ये है और दूसरी पट्टी आमने सामने की तरफ़ होनी चाहिए और दोनों के तीरे आपस में ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए, तीरों को सिलने के बाद ये इस तरह से दिखाई देगा। अब आपको इंच टेप लेना है और इंच टेप से हम गले की गोलाई नापेंगे। तो बिल्कुल लूज़ कपड़ा आपको ज़रा भी स्ट्रेच नहीं करना है और इस तरह से गोलाई में आप इसे नाप लीजिए। तो ये देखिए, ये मेरा लगभग 19 इंच के करीब आया है, यानी कि 19 इंचेस। तो अब मैं यहाँ पे पेस्टिंग लूँगी और आप चाहें तो इसकी जगह बुकरम या फिर टिकन भी जिसे बोलते हैं, आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो मैंने इसे डबल फोल्ड में कर लिया है और मैं आपको इसकी चौड़ाई दिखाऊं तो वो आठ इंच है और इसकी लंबाई दिखाऊं तो वो साढ़े पाँच इंच के करीब है। अब यहाँ से हम जितनी हमने गले की गहराई ली थी साढ़े तीन इंच, उतने पे मार्क करेंगे और यहाँ से भी मैं साढ़े तीन इंच बराबर ले लूँगी। और यहाँ से हमें बाहर की तरफ जो चौड़ाई है वो हम लेंगे जितनी की हमने गले की चौड़ाई ली थी उसका डबल हमें लेना है। तो हमने तीन इंच लिया था तो मैं यहाँ पे छः इंच पे मार्क कर रही हूँ और मार्क करके मैं यहाँ पे इस तरह का एक बॉक्स बना लूँगी। अब यहाँ से हमें गोलाई देनी है तो कोने से लगभग मैं एक इंच की मार्किंग कर रही हूँ और उसे मिलाते हुए हम यहाँ पे गोलाई लगा लेंगे। अब बाहर की तरफ एक एक इंच का मार्क, ये निशान बहुत ध्यान से लगाइएगा।
बिल्कुल बराबर आगे तक, और इसे हम डार्क कर लेंगे। तो ये देखिए पूरी गोलाई में मैंने मार्किंग कर ली है। अब जितना हमने एक गले से दूसरे गले पे नापा था तो वो 19 इंच था, तो 19 का हमें हाफ़ करना है तो साढ़े नौ इंच आएगा। तो साढ़े नौ इंच से मैं दो सूत यहाँ पे ज़्यादा मार्किंग करूँगी। हल्का सा आपको ज़्यादा ही मार्क लगाना है और इस तरह से यहाँ पे अंदर की तरफ हम गोलाई दे देंगे। अब मैं पेपर पिन की हेल्प से इसे सेट कर लूँगी ताकि ये हिले नहीं। ऐसा करने से हमें कटिंग करने में इजी रहेगा। अब इसके बाद जो हमने मार्किंग की है मैं बिल्कुल उसके ऊपर इसे कट कर लूँगी। तो ये देखिए बिल्कुल बराबर मैंने जो हमने गोलाई दी थी बिल्कुल इसके ऊपर मैंने इसे कट कर दिया है। इस तरह से हमारा गला जो है वो तैयार आएगा। इस पेस्टिंग को आप एक कपड़े पे बिल्कुल इसी तरह से प्रेस करके चिपका लीजिए। आप चाहें तो इसे सिलाई लगा के भी सेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे प्रेस करके सेट करेंगे तो गले में ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कट करके जो बाकी का कपड़ा है वो प्रेस से अंदर की तरफ हम सेट कर देंगे। अब कपड़े के एक और पीस रखेंगे यहाँ पे और इसके बराबर हम इसे कट कर लेंगे। तो इसे मैंने कट कर लिया है। आधा आधा इंच लगभग मैंने एक्स्ट्रा रखा है और यहाँ से यहाँ तक हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए जो अंदर वाली हमारी गोलाई है मैं उस पर सिलाई लगा रही हूँ और स्टार्ट मैं यहाँ से करूँगी। स्टार्टिंग में आप इसे पक्का कर लीजिए डबल सिलाई लगा के। और जो सिलाई है वो आप टिकन पे नहीं लगाएंगे, बिल्कुल उससे टच करते हुए आपको गोलाई में सिलाई लगा देनी है। गाइस वीडियो पसंद आने पर या फिर हेल्पफुल लगने पर प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर हिट कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो बनाऊं आपको उसकी नोटिफिकेशंस मिलती रहें। ये देखिए ये सिलाई लगाने में आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि बिल्कुल टच करते हुए सिलाई लगानी है, बिल्कुल परफेक्ट गोलाई आनी चाहिए। तो ये देखिए मैंने सिलाई यहाँ पे लगा दी है और स्टार्टिंग मैंने इस तरह से की है और एंड भी मैंने इसी तरह से किया है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हम आधा आधा इंच कपड़ा रखेंगे और बाकी का हम यहाँ पे गोलाई में कट कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने कपड़ा कट कर लिया है। अब जहाँ जहाँ गोलाई है वहाँ वहाँ छोटे छोटे कट लगा लीजिए, लेकिन ध्यान रहे कि जो कट है वो सिलाई पे ना लगे। और यहाँ पे भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है लगभग दो दो पॉइंट आपको कपड़ा छोड़ देना है और बाकी का यहाँ पे हम कट कर लेंगे।
और इस तरह से कर, करते हुए आप यहाँ पे सेंटर पॉइंट पे कट लगा लेंगे। तो मैं दोनों तरफ सेंटर पॉइंट पे कट लगा लूँगी, ऊपर भी और नीचे भी। और यहाँ पे अपना जो अपर पार्ट है वो लेंगे, इसका भी हम सेंटर पॉइंट निकालेंगे। यहाँ पे सिलाई से सिलाई मैच करेंगे और यहाँ पे सेंटर पॉइंट पे कट लगा लेंगे। कट से कट आपका मैच होना चाहिए। इस तरह से आप टिकन को सीधा कर लीजिए। इसे उल्टी तरफ हम लगाएंगे और इस तरह से यहाँ से स्टार्ट करेंगे। देखिए, ये देखिए, जो कपड़ा है आपका, जो कपड़ा हमने प्रेस से सेट किया था वो हमें नहीं पेस्ट करना है यहाँ पे। जो दूसरी तरफ हमने एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा था दो दो पॉइंट, वो हमें यहाँ पे जो कपड़ा है नीचे वाला उसके साथ जॉइंट करना है। तो देखिए इस तरह से आपने कर लिया है। और इस तरह से हम जो जो हमारा कॉलर है उसे सीधा करते हुए और ऊपर से हम इसे सिलाई लगा के सेट कर देंगे। तो ये आपने प्रेस किया था, ये वाली सिलाई आपकी इजीली लग जाएगी क्योंकि हमने कपड़ा पहले ही प्रेस से सेट कर लिया है। और सेट करते हुए बिल्कुल आपको किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दी है और हमारी कॉलर बहुत अच्छी लग रही है यहाँ पे। आप चाहें तो यहाँ भी कोने में एक सिलाई लगा लीजिए बिल्कुल गोलाई में। तो ये देखिए ये परफेक्ट कॉलर पूरी बनके तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे पेपर पिन से मैं इसे सेट कर दूँगी ताकि दोनों पीसेस जो हैं वो आपस में जॉइंट हो जाएं। और अब बारी आती है यहाँ पे अपने लोअर पार्ट की। तो मैं लोअर पार्ट के लिए जो हमने फ्रंट पार्ट आपको याद होगा कि पाँच पाँच इंच कपड़ा हमने एक्स्ट्रा कट किया था, तो उसकी हम यहाँ पे प्लीट्स डालेंगे। ये हमारा आर्म होल की गोलाई है और ये हमारा सेंटर पॉइंट है, तो मैं यहाँ पे कट लगा लूँगी। तो ये हमारा सेंटर पॉइंट है। सेंटर पॉइंट से दो इंच दूर हम एक मार्किंग करेंगे और फिर से दो इंच दूर एक मार्क करेंगे। और इस तरह से हम पहली प्लेट अपनी दो इंच की डालेंगे। तो ऊपर वाले जो हमारा अपर पार्ट है उसे भी यहाँ पे स्टिच करते जाएंगे और अपनी प्लेट्स को भी स्टिच कर लेंगे। और जो सेकंड प्लेट है वो लगभग एक इंच की दूरी पे आपको एक इंच की ही देनी है।
और जो आगे कपड़ा है वो तो आपको सीधा सिलाई लगा देना है। अगर आपका कपड़ा ज़्यादा या फिर कम लग रहा है तो आप प्लीट्स को बड़ा या फिर छोटा कर लीजिए, क्योंकि लास्ट में हमारा यहाँ पे मुड्डे की गोलाई है तो कपड़ा हमारा बराबर आना चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से हमारी प्लेट आएंगी। दोनों प्लेट्स हमने बाहर की तरफ दी हैं और दूसरी प्लेट दूसरी तरफ भी आप इसी तरह से प्लेट्स दे देंगे। बिल्कुल उसी तरह से पहली प्लेट दो इंच की और जो दूसरी प्लेट है वो लगभग एक या फिर आधा इंच की आएगी। तो ये देखिए फ्रंट साइड मैंने इस तरह से प्लीट दे दी है। ये हमारा आर्म होल आ चुका है और बिल्कुल इसी तरह से मैं बैक पीस पे भी प्लीट दे दूँगी। लेकिन बैक पीस पे आपको याद होगा कि हमने सिर्फ दो इंच ही एक्स्ट्रा कपड़ा कट किया था, तो यहाँ पे हमारी सिर्फ एक एक प्लीट ही आएगी। तो ये देखिए दोनों तरफ हमारी एक एक प्लीट इस तरह से आएगी। अब आप यहाँ पे पहले या फिर आप चाहें तो बाजू लगाइए, उसके बाद फिटिंग दीजिए, या फिर पहले फिटिंग दे दीजिए उसके बाद यहाँ पे बाजू लगा लीजिए। तो ये देखिए गाइज़ यहाँ पे मैंने अपनी ड्रेस बना के तैयार कर ली है और ये हमारी कॉलर यहाँ पे बहुत अच्छी सेट आई है। और नीचे से मैंने इसे फोल्ड कर दिया है हल्का हल्का और बाजू में मैंने यहाँ पे अम्ब्रेला लुक दिया है। तो अगर आप बाजू की वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाके देख सकते हैं, या फिर ऊपर अगर ये आई बटन आप टच करेंगे तो भी वीडियो आ जाएगी। तो गाइस बहुत आसान तरीके से मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की है। अगर वीडियो पसंद आए या फिर अगर हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.